तो गर्मियों के मौसम में अगर आपने एक चम्मच भिगो के इस इंग्रेडिएंट को ले लिया तो आपके शरीर को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। और इस इंग्रेडिएंट का नाम है Gond Katira. इसे यूज़ किया जाता है गर्मियों में। इसका सेवन करने से शरीर को ठंडक मिलती है। तो जैसे गोंद होता है उसको हम सर्दियों में यूज़ करते हैं, वैसे ही Gond Katira है, इसको हमें गर्मियों में यूज़ करना है। और ये आसानी से किसी भी किराने की शॉप में या तो आयुर्वेदिक शॉप में आपको मिल जाएगा। तो जैसे गोंद होता है उसके छोटे क्रिस्टल्स होते हैं और ये जो Gond Katira होता है वो इस तरह से बड़े क्रिस्टल्स में पाया जाता है। और इसके जो फ़ायदे हैं वो हम आगे इस वीडियो में देखेंगे, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। और इसमें से हम एक सिंपल सी रेसिपी भी बनाएंगे। तो हमें लेने हैं कुछ दो से तीन क्रिस्टल Gond Katira के और इसमें हम डाल देंगे एक ग्लास भर के पानी और इसे हमें छोड़ देना है पूरी रात के लिए। इसे हमें भिगो के रखना है और दूसरे दिन आप इसका एक मैजिक देखोगे। तो सिर्फ तीन टुकड़े भिगो के रखे थे Gond Katira के, लेकिन आप देख सकते हैं इसकी जो क्वांटिटी है कितनी ज़्यादा बढ़ गई है और ये जेली जैसा लग रहा है। इसे इंग्लिश में जेली गम बोला जाता है। तो ये जो क्रश्ड आइस होता है वैसा इसका लुक है। और इस Gond Katira का कोई टेस्ट नहीं होता है, इसको आप कोई भी इंग्रेडिएंट में डालोगे तो वो उस टेस्ट का बन जाता है। तो Gond Katira यहाँ पे रेडी है। चलिए इसका यूज़ करके एक हेल्दी और टेस्टी रेसिपी बनाते हैं। तो आठ दस बादाम लेने हैं और इसको भी ओवरनाइट सोक करके लेंगे। और अभी इसका जो छिलका है इसे हम निकाल लेंगे। और इसके अलावा इस रेसिपी में हम मिश्री का यूज़ करेंगे। तो ये अनप्रोसेस्ड होती है तो हेल्थ के लिए अच्छी रहती है ये, चीनी का यूज़ नहीं करेंगे। तो ब्लेंडिंग जार में डाल देंगे भिगोए हुए बादाम और फिर इसमें हम डाल देंगे उबला हुआ दूध। तो पहले तो एक कप जितना दूध इसमें हम डालेंगे और अभी दोनों को अच्छे से ब्लेंड करके एक स्मूथ पेस्ट रेडी करेंगे। और अभी इसमें एक और कप दूध का डाल देते हैं और ये एकदम चिल्ड है, ठंडा दूध है। और इसमें हम डाल देंगे भिगोया हुआ Gond Katira. तो दो ग्लास भर के दूध लिया है तो इसमें आप चार पाँच चम्मच जितना Gond Katira डाल सकते हैं। तो ये जो Gond Katira है ये हमारे हड्डियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और जिनको जॉइंट पेन्स रहते हैं उन्हें भी इसका सेवन करना चाहिए। इसके अलावा ये स्किन के लिए भी बहुत ही अच्छा माना जाता है। इसका सेवन करने से स्किन में एक ग्लो आता है। और मिठास के लिए मैंने इसमें डाल दी है मिश्री, इसको मैंने क्रश करके डाल दिया है। और फ्लेवर के लिए मैंने इसमें यूज़ किया है केसर और इलायची का पाउडर। केसर से एक बढ़िया सा कलर भी आएगा। और चलिए सभी चीज़ों को अब अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा Kesar Badam Gond Katira milkshake बनके तैयार है। तो Gond Katira का यूज़ करके आप मिल्कशेक, लस्सी या तो पुडिंग बना सकते हैं। और क्योंकि हमने दूध में Gond Katira ऐड किया था तो इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो थोड़ी सी थिक रहेगी, ऐसे जेली जैसा रहेगा, थिकनर का काम करता है ये। और चलिए अभी इस ठंडे ठंडे मिल्क शेक को हम ग्लास में भर लेते हैं।
तो अगर आपको ये हेल्दी और टेस्टी रेसिपी पसंद आई है तो जल्दी से कमेंट में यमी टाइप कर लीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और पेज को फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से फॉलो कर लीजिए। ऊपर से डाल देंगे आइस क्यूब्स और पिस्ता स्लाइसेस। तो यहाँ पे हमारा सुपर हेल्दी और टेस्टी Gond Katira बादाम मिल्क शेक बन के तैयार है। तो आप भी रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना। चलिए जल्द मिलेंगे एक और ऐसी यमी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।